इस मूवी को हर किसी को देखना चाहिए ताकि वो अपनी समझ को कहीं ना कहीं इम्प्रूव कर सके, उसे डेवलप कर सके। देखो, जब मैंने पाताल लोक मूवी जो सीरीज आई थी उसका मैंने जब रिव्यू किया था तब मैंने कहा था कि हर एक इंसान की अपनी एक आइडियोलॉजी होती है, वो उस आइडियोलॉजी को लेके कोई चीज़ रिप्रेजेंट करता है। बिना आइडियोलॉजी के कोई चल भी नहीं सकता। जाहिर सी बात है कि कुछ भी कोई इंसान कोई वीडियो बनाता है या फिर कुछ लिखता है, उसके पीछे एक उसकी सोच, और सोच क्या होती है, एक आइडियोलॉजी वो फॉलो करती है वहाँ पे। एक दिन मेरे दोस्त से मेरी बात हो रही थी तो उसने मुझसे एक वेब सीरीज़ के बारे में बात की। तो उसने मुझसे कहा कि यार ये सीरीज़ जो है वो बहुत अच्छी है। मैंने मुझसे पूछा यार इसमें अच्छा क्या है, तो उसने कहा यार इसमें अच्छा ये, इसमें डायलॉग बहुत अच्छे हैं, इसमें गाली गलौज बहुत अच्छी दे रखी है। तो जब मैंने कहा कि यार इसके अंदर तो टेररिज्म को जस्टिफाई कर रखा है, क्या तुझे इस चीज़ से कोई दिक्कत नहीं है? तो उसके पास कोई जवाब नहीं मिला मुझे इस सवाल का। ये बात बोलने के पीछे मकसद ये है कि कोई भी मूवी या सीरीज बस ऐसी मंद बुद्धि होकर मत देखो, उसे समझने की कोशिश करो कि उसके पीछे क्या मकसद है वो बनाने का, या फिर वो किस चीज़ को या किस मैसेज को तुम तक वो पहुंचाना चाह रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई घटिया या बेकार सीरीज होती है या मूवी होती है, वो तुम्हारे माइंड पर एक नेगेटिव असर डालेगी, और एज कंपेयर टू अगर कोई अच्छी मूवी है या अच्छी सीरीज है, तुम उसे देखोगे तो तुम्हें एक पॉजिटिविटी मिलेगी, एक लाइफ को दूसरे एंगल से देखने का नजरिया मिलेगा, या फिर कुछ और मोटिवेशन भी उससे जिससे मिल सकता है। तो जाहिर सी बात है एक मूवी या सीरीज हमारे दिमाग के ऊपर, क्योंकि हम उसे देख रहे हैं तो कुछ चीज़ें हम उसे ग्रहण कर रहे हैं, ले रहे हैं वो चीज़ें। तो अच्छी चीज़ देखोगे तो अच्छा चीज़ अपने आप को अच्छा बना पाओगे। अगर घटिया चीज़, ऐसी कोई चीज़, ऐसी कोई सीरीज या मूवीज़ दिखाई जा रही है जिसमें आर्मी को एक तरीके से गलत तरीके से दिखाया जा रहा है, उसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है, धर्म के प्रति वहाँ पे किसी चीज़ को खड़ा किया जा रहा है, गवर्नमेंट के प्रति वहाँ चीज़ को खड़ा किया जा रहा है, तो लोगों के मन में धीरे धीरे वो जहर घोलने लग जाती है। तो ऐसे मंद बुद्धियों की तरह उस मूवी या सीरीज को देखने मत बैठो, उसको समझने की कोशिश करो कि इसके पीछे मकसद क्या, क्या इसमें तुम्हें सिखाने की कोशिश की गई। हर एक का अपने एक मोटिव होता ही होता है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं पैरासाइट मूवी की, जिसे डायरेक्ट, राइट और स्क्रीन प्ले ये तीनों काम एक ही इंसान यानी बोंग जून होन इन्होंने ही किए हैं। इस मूवी के द्वारा जीते गए अवार्ड्स की एक बहुत लंबी लिस्ट है और ऑस्कर भी उसी में शामिल है। अब कहानी की बात करते हैं। एक गरीब परिवार दिखाया गया है, इसमें टोटल चार सदस्य हैं। की टेक, उसकी पत्नी चुंग सोक और इनके दो बच्चे, एक लड़का की वू और इसकी बहन की जुंग। नाम थोड़े अजीब है, मुझे याद हो गए क्योंकि मैंने ये मूवी दो बार देख ली। इन चारों के पास कोई जॉब नहीं है और रहते भी बेसमेंट में या फिर एक अंडरग्राउंड एरिया में रहते हैं और उसकी इतनी बहुत ज़्यादा खस्ता हालत है। इनके पास पैसे नहीं है तो फ़ोन का जो कनेक्शन है वो भी कट चुका है, इसलिए वो फ्री वाईफाई वहाँ पे खोजते रहते हैं अपने ही उस बेसमेंट में या फिर अंडरग्राउंड एरिया में। तो वो छत पे ऐसे फ़ोन को लेकर इधर उधर इधर उधर घूमते हैं ताकि उनको कहीं ना कहीं से फ्री वाईफाई का कोई कनेक्शन मिल जाए, और उनको मिलता है टॉयलेट सीट के पास मिलता है। तो दोनों भाई बहन वहाँ पे फ्री वाईफाई के मतलब टॉयलेट सीट के पास बैठ के वो फ्री वाईफाई चला रहे हैं वहाँ पे। एक दिन कीवू का दोस्त उसे ट्यूशन पढ़ाने के लिए कहता है और उसकी जॉब जहां वो उसका दोस्त काम कर रहा था अब वो छोड़ने वाला है, तो उसे अपनी जगह पे एज ए इंग्लिश ग्रामर के टीचर के तौर पे उसे वहां पे ट्यूशन लगवा देता है वहां पे। अब जहां ये ट्यूशन पढ़ाने गया है वो एक बहुत अमीर परिवार है। डोंग इक, उसकी पत्नी योन क्यो और उनके दो बच्चे, दाए ये लड़की है और दासोंग इसका छोटा भाई दासोंग, और एक मेड जो सालों से इस घर में काम कर रही है मून गुआंग। और इस अमीर परिवार को बहुत ज़्यादा रहम दिल, इनोसेंट, किसी से कोई वास्ता नहीं लेना देना, मतलब कि अपने काम से काम रखते हैं, ऐसा कुछ दिखाया गया है। और जहां गरीब परिवार की बात करें उसे बहुत लालची, कपटी और बेरहम का मतलब ऐसे रिप्रेजेंट किया गया है इस मूवी के अंदर। मैं यहाँ फिर से कहना चाहूँगा कि एक इंसान की आइडियोलॉजी ही होती है कि वो समाज को कैसे देखता है, जैसे वो समाज को देखता है वैसे ही उस समाज को वो रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता है। कीवू को जब पता चलता है कि दासोंग की माँ जो है वो एक आर्ट टीचर को ढूंढ रही है जो उसके छोटे बच्चे यानी दासोंग को पढ़ा सके, तो कीवू बड़ी चालाकी से अपनी बहन की जुंग को जेसिका बना के वहाँ पे रिप्रेजेंट करता है और जेसिका अपनी बातों में दासोंग की माँ को ले लेती है और वहाँ पे अपनी जॉब भी पक्की कर लेती है। अब जेसिका अपने पिता को वहाँ पर एज ए ड्राइवर की जॉब दिलाने के लिए जो पहले से वहाँ पे ड्राइवर का काम कर रहा था उसको एक प्लान के तहत उसे हटा देती है और अपने पिता को उस अमीर घर में ड्राइवर की जॉब भी दिलवा देती है। अब तीन सदस्य इस गरीब परिवार के तीन सदस्य इस अमीर परिवार में नौकरी कर रहे हैं। अब चौथे की बारी आती है जो कीवू की माँ है, तो अब उसको वहां पे जॉब दिलवाने के लिए पहले जो मेड, जो पुरानी जो मेड वो काम कर रही है उसको हटाने के लिए ये तीनों मिलके एक प्लान बनाते हैं, फिर उसे हटा देते हैं, ट्यूबरक्लोसिस बता के उसे कहते हैं कि इसके टीबी है, तो ये चीज़ बता के वो उसे हटाते हैं और तो कि वो वहाँ पे अपनी माँ को वहाँ पे एक नई मेड के तौर पे वहाँ काम दिलवा देता है। अब मैं बड़ा बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि इसमें डायरेक्टर हमको दिखाना क्या चाहता है, और अब टाइम आता है ट्विस्ट का। अब जो डायरेक्टर हमें दिखाना चाहता है या फिर जो डायरेक्टर की जो सोच है वो क्या सोचते हैं वो अब रिप्रेजेंट या अब सामने आने का टाइम आ चुका है। अब वो ट्विस्ट आता है यहाँ पे। उन्होंने दिखाने की कोशिश की है कि लोगों के बीच आर्थिक असमानता बढ़ रही है, सोच की असमानता बढ़ रही है, अमीर वर्ग गरीब वर्ग को लेकर क्या सोच रखता है, तो ये सब दिखाने की उन्होंने यहाँ पे कोशिश की है। एक दिन ये अमीर परिवार बाहर कैंपेनिंग के लिए जाता है और पूरे घर की जिम्मेदारी जो नई मेड चुंग सोक है उसको देके वो चला जाता है। अब गरीब परिवार को ऐसे रिप्रेजेंट किया है कि वो बहुत लालची है, उन्हें किसी विश्वास की भी कोई फिक्र नहीं है, वो किसी का विश्वास तोड़ रहे हैं। पूरा गरीब परिवार जब वो चले जाते हैं अमीर परिवार कैंपेनिंग के लिए बाहर, तो पूरा गरीब परिवार उनके घर में आके रहने लग जाते हैं, दारू पीने लग जाते हैं वहां पर। फिर एंट्री होती है पुरानी वाली मेड की, वो रिक्वेस्ट करती है नई मेड से, चुंग सोक से, कि भाई उसे घर में एक बार एंट्री दे दो क्योंकि किचन के बेसमेंट में कुछ रह गया था, वो जल्दबाजी में वो वहां से उसे ले जा नहीं पाई, तो प्लीज़ एक बार उसे घर में आने दो क्योंकि वो उसे वापस ले जाना चाहती है वहाँ से, जो भी किचन के बेसमेंट में रह जाते हैं। और यहाँ पर चुंग सोक जो न्यू मेड है उसके होश उड़ जाते हैं, तब उसे पता चलता है कि एक किचन में एक बेसमेंट भी है, जो वहाँ के जो अमीर परिवार है वहाँ किसी को भी नहीं पता कि किचन में एक बेसमेंट भी है। और उस बेसमेंट में जो पुरानी मेड थी उसका पति चार साल से वहाँ रह रहा है। चुंग सोक को ये पता चलने के बाद वो पुलिस पुलिस बुलाने की बात कहती है, तो इस पर पुरानी मेड उसके सामने रिक्वेस्ट करती है कि वो पुलिस को ना बुलाए, प्लीज़ उसके पति को इस बेसमेंट में ही रहने दे, अगर उसे बाहर वो ले जाएंगे तो जो इसने कर्जा ले रखा है तो वो लोग इसको मार देंगे, लेकिन वो इसकी रिक्वेस्ट नहीं सुनती है। तो एक देखें तो चुंग सोक जो एक गरीब परिवार, जो यहाँ पे चार जो है वो सदस्य एक ही परिवार के गरीब परिवार के जो यहाँ पे जॉब कर रहे थे, उनसे भी ज़्यादा दयनीय स्थिति यहाँ पे जो बेसमेंट में जो आदमी रह रहा था उसकी दिखाई गई है, क्योंकि वो मानसिक रूप से संतुलित भी नहीं था, मतलब उसका दिमाग भी गड़बड़ाया हुआ था और उसकी पत्नी कमाने वाली उसको जॉब से निकाल दिया। यानी एक तरीके से देखा जाए तो वहाँ पे उनकी उससे भी ज़्यादा दयनीय स्थिति थी, लेकिन उस गरीब परिवार को अपने से ज़्यादा गरीब परिवार पे बिल्कुल भी रहम नहीं, ऐसा दिखाया गया है इसके अंदर। फिर मून क्वांग को पता चलता है कि जो न्यू मेड है वो अपने पूरे परिवार के साथ यहाँ पर रह रही है, उसने धोखे से उसको निकलवाया था, उसके परिवार ने उसको धोखे से निकलवा दिया था। तो वो उन सब की एक वीडियो बना लेती है और इन सबको धमकी देती है कि अब जेल जाएंगे तो सभी के सभी जेल जाएंगे। फिर जैसे तैसे जो ये न्यू मेड है इसका परिवार अब इस पुरानी मेड से ये फ़ोन छीन लेता है और तभी एक फ़ोन आता है घर पे, ये जो अमीर परिवार का जो घर है उसके लैंडलाइन पे फ़ोन आता है। और यहाँ पर जो लैंडलाइन पे फ़ोन आता है वो होता है अमीर परिवार की जो एक लेडी होती है, वो कहती है कि वो वापस आ रहे हैं कैंपेनिंग से क्योंकि उनका प्लान कैंसिल हो चुका है, वो कुछ ही देर में पहुंचने वाले हैं। तो अब ये चारों के चारों और घबरा जाते हैं कि वो अब मालिक है वो अब वापस आ रहे हैं, ऊपर से ये दो जो बंदे हैं, ये जो एक पुरानी मेड है और उसका पति, अब इनका क्या करें। तो जैसे तैसे उनको बांधते हैं और बेसमेंट में छुपा देते हैं और इस अफरा तफरी के अंदर पुरानी मेड की जो है वो मौत हो जाती है। और ये सब होते हुए उसका पति देखता है तो वो एक सदमा उसको लग जाता है, लेकिन वो जब बांध दिया होता है तो उसके पास कुछ करने को होता नहीं है, इसलिए वो वहां पे बंधा ही तड़पता रहता है। उस रात गरीब परिवार को पता चलता है कि जो मालिक है उनके बारे में क्या सोच रखता है, तो वो कहता है कि जो ड्राइवर है उसमें से बदबू आती है, एक जैसे मूली सड़ गई हो उस जैसी बदबू आ रही है उसमें, या फिर कपड़े ऐसे पहनते हैं जो बहुत टाइम से कपड़ों को जैसे गर्म पानी में रखा गया हो और ऐसे बदबू मारने लगे, तो कुछ ऐसे टिप्पणी करते हुए वो सुनता है। तो उसको लगता है कि एक इंसान की जो वैल्यू है वहाँ पे उसे कुछ नहीं रखा जा रहा, गरीब है तो उसके ऊपर उसकी कोई वैल्यू नहीं रखी जा रही। तो अगले दिन ये अमीर परिवार अपने छोटे बेटे दासोंग की बर्थडे पार्टी रखता है वहाँ पे। तो इस पार्टी में जो पुरानी मेड का जो पति होता है वो अपने आप को जैसे तैसे सुबह तक आज़ाद करवा लेता है, खुल जाता है और ये बाहर आके हमला कर देता है इन गरीब परिवार के चारों सदस्यों के ऊपर। और इसके इसमें जो है वो की जुंग यानी जेसिका जो है वो इसमें मर जाती है। और इसी हमले में जो ये पुरानी मेड का जो पति है ये भी मर जाता है। और इसमें एक वाक्य बड़ा अजीब सा होता है, तो अमीर परिवार का जो मालिक होता है डोंग इक, जो इस पुरानी मेड के पति के पास जा रहा होता है, जाता है, जो वो मर रहा होता है, तो वो अपनी नाक को बंद कर लेता है। वो ऐसे प्रिटेंड करता है कि इसमें से बदबू आ रही है, मतलब उसमें उसमें वहाँ पे कोई चिंता नहीं, वहाँ पे उसे कोई रहम नहीं दिख रहा, वहाँ पे कोई मदद करनी है ऐसा कुछ नहीं किसी के प्रति उसको दिख रहा, बस वो अपनी नाक चढ़ाता है कि गरीब में से बदबू आ रही है। तो ऐसा वहाँ पे दिखता हुआ जब होता है तो ये सब देख रहा होता है जो ये ड्राइवर का काम कर रहा होता है, जो गरीब परिवार का जो मुखिया होता है, तो वो ये सब देख रहा हो कि एक तो रात को उसने इन सब की बात सुनी, फिर यहाँ पे ऐसी हरकत उसने ऐसी देखी, तो उसके अंदर एक अंदर जो कि भी काफ़ी टाइम से दबा हुआ है कि अमीर जो है उनका शोषण कर रहे हैं, उनको कुछ नहीं समझते, तो एक ऐसी भावना उसके अंदर वो जब दिखाई गई तो उसने चक्कू उठाया और उस अमीर परिवार के जो मालिक होता है उसके सीने में वो डाल देता है, जिससे वो मर जाता है। ये जो मूवी है, जो सोच है समाज के अंदर असमानता वाली, गरीब पर गरीब और अमीर को लेके, तो उसको वो सामने रखने की कोशिश करती है। जब मैंने बोंग हुन जो का जब इंटरव्यू पढ़ा तो उन्होंने बताया था कि जो ये मूवी है वो ये वो बहुत ज़्यादा वो कैपिटलिज्म के खिलाफ है, यानी इस मूवी में कैपिटलिज्म को है वो पैरासाइट दिखाया गया है। अब अगर कैपिटलिज्म के अगर खिलाफ है तो इसका मतलब ये नहीं कि कम्युनिज्म का वो समर्थन करते हैं या कम्युनिज्म लाया जाए। तो कुछ मूवी को समझने के लिए बहुत सारी चीज़ों का पता होना जरूरी होता है, यानी नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस मूवी को समझने के लिए आपको कुछ चीज़ें जैसे कि कैपिटलिज्म क्या होता है, सोशलिज्म क्या होता है, कम्युनिज्म क्या होता है, इन चीज़ों का पता होना बहुत ज़रूरी है। कैपिटलिज्म यानी पूंजीवाद, जिसका मतलब होता है कुछ एक संसाधन होते हैं, जैसे भूमि हो गई या फिर कोई इंडस्ट्री या फिर कुछ और चीज़ें हो गई, वो संसाधन एक प्राइवेट वर्ग के पास हो गए या प्राइवेट लोगों के पास होंगे, उस पर गवर्नमेंट का कोई हक नहीं होगा, गवर्नमेंट उनके ऊपर नियंत्रण नहीं रख सकती, वो जैसे चाहें उस संसाधन का वो यूज़ कर सकते हैं। और इसी को कहते हैं कैपिटलिज्म। यानी कि अगर सपोज करो कि आपकी एक कोई फैक्ट्री है तो आप कैपिटलिस्ट कहलाओगे वहां पे। अब अगर पूरे वर्ल्ड में देखें तो कहीं पर भी प्योर रूप से जो है, पूर्ण रूप से कहीं पर भी कैपिटलिज्म नहीं है, उसके अंदर सोशलिज्म है, यानी कैपिटलिज्म प्लस सोशलिज्म का एक रूप, यानी इनकी मिक्सचर जो है वहां देखने को मिलता है। और भारत देश में भी सोशलिज्म और कैपिटलिज्म ये दोनों ही एक साथ चलते हैं। अब सोशलिज्म का मतलब ये होता है कि समाजवाद, समाजवाद मतलब कि इसके अंदर वो काम किए जाते हैं जो समाज के हित में होते हैं, जो समाज के लोगों को आगे बढ़ाने के लिए किए जाते हैं। प्योर सोशलिज्म तो कहीं पर है नहीं, यानी एक आइडियलिस्टिक चीज़ होती है कि सोशलिज्म में लोगों को फ्री शिक्षा, फ्री मेडिकल सेवाएं, ये चीज़ें मिलेंगी। लेकिन एक तरीके से आप देखें तो सोशलिज्म का उदाहरण मैं दूं तो फ्रांस के अंदर जब एक लेडी जो प्रेग्नेंट होती है, उसको बच्चा होता है, तो फ्रांस की जो गवर्नमेंट है तो उस लेडी के घर में अपनी तरफ से एक सर्वेंट भेजती है ताकि वो उस लेडी की मदद कर सके कुछ महीने तक। तो ये सोशलिज्म का एक उदाहरण है। लेकिन हमारे देश में ऐसी चीज़ें नहीं है। अब आप कहो कि हमारे देश में ऐसा क्यों नहीं है, हमारे देश में भी ऐसा होना चाहिए। देखो, बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं कि हमारा देश आर्थिक रूप से इतना संपन्न नहीं है कि इन चीज़ों को वो अफोर्ड कर पाए। लेकिन बहुत सारी स्कीम चलती हैं, जब महिला जो प्रेग्नेंट होती है या फिर जो बच्चा होता है तो बहुत चीज़ें स्कीम चलाई जाती हैं उस गवर्नमेंट के द्वारा। अब बात करते हैं कम्युनिज्म की, यानी साम्यवाद की। अब मैं आपको सिर्फ इसे ऊपरी तौर पे समझाऊंगा क्योंकि मैं इसमें गहराई में नहीं जाना चाहता, क्योंकि गहराई में जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो बन जाएगी, वैसे भी अभी बन भी रही है। तो कम्युनिज्म में क्या होता है कि साम्यवाद के अंदर इसमें कहा गया है कि जो कुछ भी चीज़ें हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर एक गाड़ी है तो उस पर एक किसी पर्टिकुलर पर्सन का हक नहीं है, उस पर पूरी जनता का हक है। मैं आपको इसको और सरल शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में जो कम्युनिस्ट हैं वो गरीबों को भड़काने की बहुत कोशिश करते हैं। वो गरीबों को कहते हैं कि अमीरों का जो पैसा है वो सब में बराबर बटेगा ताकि तुम्हारी गरीबी दूर होगी। यानी वो गरीबों को एक स्वर्ग ऐसा बातों में जो है वो स्वर्ग दिखाने की कोशिश करते हैं। कहते हैं कि सब एक समान होंगे, सबको बराबर चीज़ों का हक मिलेगा, कोई ऊंच नीच नहीं होगी। ये सब चीज़ें उसमें कही गई हैं। देखो ऊंच नीच का तो एक अलग वो सोशलिज्म में आ जाता है, कम्युनिज्म थोड़ा सा इससे थोड़ा हटके है। मैं कह रहा हूँ कि इसमें गहराई में नहीं जाना, ऊपरी तौर पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो साम्यवाद का कहने का मतलब है कि कोई भी चीज़ है, फॉर एग्जाम्पल कि अगर एक डॉक्टर जब साठ हज़ार रुपये कमा रहा है तो अगर एक गरीब वर्ग का कुछ नहीं कमा रहा तो उसके साठ हज़ार रुपये उस गरीब वर्ग में भी बटेंगे। तो वो सुनने में तो बहुत अच्छा लगेगा कि भी हाँ रुपया सब में बराबर बटेगा, सबको एक समान हक मिलेगा यहाँ पे। लेकिन कम्युनिज्म जो है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, इसकी रिजल्ट बहुत ज़्यादा भयंकर होते हैं। जब ये स्टार्टिंग में कम्युनिज्म आया था तो बहुत से लोगों ने इसे अपनाया भी था, लेकिन इसके जो घटिया परिणाम निकले तो बहुत से लोग, बहुत से देशों ने इसको हटा भी दिया। अब तो नामात्र के बराबर कम्युनिस्ट रह गए हैं, लेकिन जो भी रहते हैं वो उन्हीं की यही रहती है कि वो गरीबों को भड़काने की कोशिश करते हैं। अब इसके बुरे परिणाम क्या होते हैं कि लोगों को आलसी बनाता है, इनोवेशन नहीं होती। अब एज कम, अब इसका कंपेयर करके देखें कैपिटलिज्म के कैपिटलिज्म में तो वहाँ पर इनोवेशन होती है, अपनी इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए लोग इनोवेशन करते हैं, तो वहाँ पे चीज़ें उभर कर सामने आती हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ वहाँ देखने को मिल जाती है। लेकिन कम्युनिज्म में ऐसा कुछ होता नहीं है, लोग आलसी बनते हैं। देखो इस बात पर तो सबको एग्री करना पड़ेगा, अगर कॉम्पिटिशन नहीं होगा तो लोग इनोवेटिव कैसे बनेंगे, लोग आगे कैसे निकलेंगे, लोग अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसे इंप्रूव करेंगे। कंपटीशन है तभी लोग एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते हैं। अब कंपटीशन नहीं होगा, अगर वही लाइफ चलती रहेगी तो लोगों को जीने का मकसद भी कुछ नहीं रहेगा वहाँ पे। और जो हमारे देश के जो कम्युनिस्ट हैं वो क्या करते हैं, वो गरीबों को भड़काने का ही काम करते हैं, उनका यूज़ ही वो करते हैं। अगर आप मुझसे पूछो कि यार गरीबी को कैसे हटाएं, तो गरीबी को हटाने का तो देखो यार मुझे तो एक ही सरल फंडा आता है, मेहनत करना। मेहनत करेंगे, अपने अपने परिश्रम के ऊपर ही हम उस गरीबी को हटा सकते हैं। कोई ऐसे नहीं कि भी कोई झूठे सपने दिखाकर या कम्युनिस्टों के द्वारा कहने के भी तुम्हारे तुम्हारी गरीबी खत्म हो जाएगी, अमीरों का पैसा तुम्हें बढ़ जाएगा। देखो ये सब चीज़ें होती हैं बकवास, दकियानुसी चीज़ें होती हैं। तो इन चीज़ों के चक्कर से बाहर निकलना होगा। बहुत से लोग इसमें आते भी हैं।
ऐसा कुछ नहीं होता। जब तक हम मेहनत नहीं करेंगे, जब तक हमारे अंदर कोई आगे बढ़ने की प्रतिस्पर्धा ही नहीं होगी, तब कैसे हम अपनी गरीबी को दूर कर पाएंगे। वीडियो काफ़ी लेंथी हो गई है, मुझे पता है, लेकिन मुझे इसमें बारे में बात करनी थी क्योंकि ऑस्कर विनिंग मूवी है यार, कोई ऐसी नहीं कि भी इसके बस चुटकियों में बात कर दूं, ख़त्म कर दूं चार मिनट की वीडियो बना के। मुझे नहीं लगता यार उस चीज़ के इसके अंदर जो रियल कॉन्सेप्ट है कैपिटलिज्म के खिलाफ जो बोला गया है, तो उसके बारे में बात करना चाहता था। और कुछ लोग इसका मतलब ले जाते हैं कम्युनिज्म के लिए कि भी कम्युनिज्म लाओ, तो लेकिन कम्युनिज्म नहीं होता यार, कैपिटलिज्म एक अलग चीज़ होती है, कम्युनिज्म उसके बदले हम ला नहीं सकते। तो इस चीज़ को समझो यार, जब मूवी ये देखने बैठो तो अपनी ये जो दिमाग के चक्षुओं से खोल कर देखना, कहीं ये नहीं है कि बस ऐसे ही देख लिया तो इसका कोई मीनिंग नहीं रह जाएगा, आपको ये समझ नहीं आ जाए, समझ नहीं आएगी कि भाई इसमें कहा क्या गया, बताने की क्या कोशिश की गई है, क्या मैसेज देने की कोशिश की गई है। खैर मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा ten out of ten star. खैर आप जाकर ये मूवी देखो, आपकी समझ डेवलप करने की कोशिश करो, आप क्या सोचते हैं समाज के बारे में, आपके क्या विचार हैं, ये बहुत कुछ जानने को आप लोगों को मिलेगा। खैर जिन्होंने अगर ये मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मेरे साथ अपने जो विचार हैं वो प्रकट करें। मुझे बड़ी खुशी होती है लोग अपने विचार, अपने थॉट जो हैं वो मेरे साथ शेयर करते हैं, मैं उनका रिप्लाई करता हूँ, बहुत अच्छा लगता है। इंटेलेक्चुअल जो बातें करते हैं, ऐसे नहीं कि कई लोग गधों की तरह कमेंट करने लग जाते हैं, मुझे तो वैसे वो पसंद नहीं होते। अब क्या करें, दुनिया में सभी लोग हैं, पांचों उंगलियां तो सेम होती नहीं है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।